आज मैं आपको अपने साथ लेके आई हूँ जी जाओ पर्रेटन केंद्र चिंचवर पार्क इस पार्क की सारी इंफॉर्मिशन जैसे की इसके टाइमिंग्स इसकी एंट्री फीस पार्क के आसपास कौन सी जगह है जहां आप जा सकते हैं और यहां पर क्या क्या अक्टिविटीज अविलेबल है इन सब के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ तो इस ब्लॉक को यह पार्क पुने के चिंचोड एरा में बना हुआ है और इसके टाइमिंग्स है और इवनिंग में फोर टू एट ये पार्क बहुत बड़े एरिया में बना हुआ है इस पार्क के एक एरिया में animals के sculptures बने हुए हैं जो देखने में बहुत ही cute और real लगते हैं बच्चे इनको देखके बहुत ज़्यादा excited हो रहे थे बहुत ज़दा खुश हो रहे थे और इनके साथ पिक्चर्स क्लिक करवा रहे थे इस बाके सबसे अच्छी भात पताए क्या है ये बिल्कुल फ्री है इसकी कोई एंट्रिफीस नहीं है यहाँ पे बच्चों के लिए स्केटिंग इरिया भी बनाया हुआ है जहाँ पे बच्चे अपने स्केटिंग की प्राक्टिस कर रहे थे ये पार्क मोर्या गोसामी टेंपल की बिल्कुल साइड में ही है अगर आपने मेरा मोर्या गोसामी टेंपल का वीडियो नहीं दिखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी आप देख सकते हैं तो जब भी आप गणपती बप्पा की दर्शन के लिए आएं तो इस पार्क को जरूर विजिट करिएगा ये पार्क पवना नदी के किनारे बना हुआ है और यहां का एट्मॉस्फिर बहुती शांत और पॉजिटिव है तो आप यहां पर आके एक अच्छी इवनिंग जरूर स्पेंट कर सकते हैं और साथी साथ एक्सेसाइस के कुछ एक्विप्मिंट्स रखे हुए हैं जो कि बिल्कुल फ्री हैं तो आप यहां पर जाके एक्सेसाइस पर कर सकते हैं यहां पर बहुत बड़ा प्ली एरिया बनाया गया है बच्चों के लिए जहां पर डिफरेंट टाइप के स्लाइड्स और जूले विलेबल हैं यहां पर वीकेंड में बच्चों की बहुत भीड लगी रहती है गाइस आपको यह सारी इंफॉर्मिशन यूस्फुल लगी हो और मेरे साथ पाग घुमने में मज़ा भी आया हो अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो don't forget to like, share and subscribe to my channel subscribe बिल्कुल free है तो please इसे जरूर कर दीजेगा मिलती हुए एक नए वीडियो के साथ बहुत जल तिल देन बाई